हेलो एवरीवन, मैं Dr Rekha आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको Obesity के बारे में ही जानकारी दूंगी। इससे पहले भी जो मैंने वीडियो बनाया था वो भी मैंने Obesity पे ही बनाया था। तो आज मैं आपको Obesity के बारे में बताऊंगी, उसके बारे में मैं कुछ BMI kya hota hai उसके बारे में कुछ जानकारी दूंगी, कैसे हम अपना BMI निकाल सकते हैं, कैसे हम पता लगा सकते हैं कि हम अंडर वेट हैं, ओवर वेट हैं या हमारा वेट नॉर्मल है। BMI kya hota hai? BMI जो होता है body mass index, body mass index. तो इससे हम अपना जो बॉडी वेट है उसका BMI आराम से निकाल सकते हैं। BMI निकालने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होता है अपना बॉडी वेट, हमारा वेट कितना है। तो हमें अपना बॉडी वेट चाहिए होता है और हाइट चाहिए होती है मीटर में। हमें क्या करना है, हमारा जो वेट है उसे डिवाइड कर देना है हाइट से। तो हाइट कैसे करेंगे हम, जो हमारा वेट होगा उसे हम ऊपर लिखेंगे और नीचे डिवाइड कर देंगे हाइट से। हाइट को लिखेंगे मीटर में, मीटर स्क्वायर। जो भी डिजिट आपकी आएगी उस डिजिट को, उस डिजिट को आपको वेरी करना है अपने बॉडी मास इंडेक्स से। आपका जो BMI है वो 18.5 से 25 के बीच में आ रहा है, तो इसका मतलब जो है आपका वेट नॉर्मल है। अगर हमारा जो BMI है वो 25 से 30 के बीच में आता है तो इसका मतलब होता है कि हम ओवरवेट हैं। अग-, अगर हमारा BMI 30 से 35 के बीच में आता है तो इसका मतलब हम ओबेस की कैटेगरी में जा रहे हैं, लेकिन फर्स्ट, फर्स्ट स्टेज का जो है Obesity वो हमें हो रहा है। हमारा जो BMI है वो 35 से 40 आता है तो इसका मतलब हम ओबेस की सेकंड कंडीशन में आते हैं। अगर हमारा BMI rate 40 से अब चला जाता है, 40 से ज़्यादा आता है, तो इसका मतलब हम ओबेज हैं, हमें वेट रिड्यूस करने की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत है। तो इसीलिए इस टाइप से आप अपना BMI rate निकाल सकते हैं और आप पता लगा सकते हैं कि आप ओवरवेट हैं या अंडरवेट हैं या आपका वेट बिल्कुल नॉर्मल है। अब हम बात करते हैं कि आपने अपना BMI निकाल दिया, उसके अकॉर्डिंग आपने पता कर लिया कि आपका BMI कितना है और आप कौन सी श्रेणी में आते हो, आप नॉर्मल वेट में आते हो या ओवर वेट में आते हो या ओबीज की कैटेगरी में आते हो। तो आज मैं आपको कुछ homoeopathic medicine भी बताना चाहूँगी। अगर आपका वेट, जो मैंने अपने पिछले वीडियोस में कुछ टिप्स वगैरह आपको दी थी, अगर उन टिप्स को फॉलो करने के बाद भी अगर आपका वेट रिड्यूस नहीं हो रहा है, अगर आपका जो मेटाबॉलिज्म है वो बहुत ज़्यादा स्लो है, आपका जो भी आप खाना खाते हैं वो फैट में एकदम से कन्वर्ट हो जाता है और बहुत स्लो स्लो जो है आपका फैट बर्न हो रहा है, मतलब आपका जो मेटाबॉलिक रेट है वो बहुत ज़्यादा स्लो है, तो उसे थोड़ा सा फास्ट करने के लिए कुछ homoeopathic medicine आती हैं जो आपके वेट रिड्यूस करने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो आपको क्या करना है कि जो टिप्स मैंने अपने पिछले वीडियो में दी हैं वो सारी तो फॉलो करनी ही है, साथ में आपको ये homoeopathic medicine भी स्टार्ट करनी है। homoeopathic medicine में पहली मेडिसिन है फाइटोलैका बेरी। फाइटोलैका बेरी जो टैबलेट्स आती हैं वो आपको फोर टैबलेट सुबह Morning में खाली पेट लेनी है, फोर टैबलेट दिन में लेनी है और फोर टैबलेट रात में सोते वक्त खाना खाने से पहले लेनी है। ये मेडिसिन आप कंटिन्यू एक दो महीने तक, दो तीन महीने तक कंटिन्यू करिए जब तक कि आपको अपना मनचाहा वेट ना मिल जाए। आपको ये कंटिन्यू करनी है। सेकेंड नंबर की जो मेडिसिन है वो है Fucus vesiculosus. Fucus vesiculosus mother tincture को आपको हाफ कप वाटर में ट्वेंटी ड्रॉप्स डाल के दिन में तीन बार लेना है। बीस बूंद सुबह, बीस बूंद दिन में और बीस बूंद शाम को खाना खाने से पहले। ये भी आप कंटिन्यू तब तक करेंगे जब तक कि आपको अपना मनचाहा वेट ना मिल जाए। जैसे आप ये दोनों मेडिसिन कंटिन्यू करेंगे और साथ में जो टिप्स हैं उनको फॉलो करेंगे तो आपका वेट हंड्रेड परसेंट ज़रूर कम होगा। लेकिन आपको बहुत डेडिकेशन के साथ ये सारी चीज़ें फॉलो करनी है, आपको बिल्कुल भी सुस्ती नहीं बरतनी है। पूरा डेडिकेशन के साथ आप टिप्स फॉलो करेंगे और ये homoeopathic medicine जो हैं इनको लेना शुरू करेंगे। मेडिसिन का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बिल्कुल सेफ़ मेडिसिन है, आप इनको कंटिन्यू कर सकते हैं। मेडिसिन को लेने से आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाएगा, जिससे कि आपकी बॉडी में जो है वो फैट जमना जो है वो बंद हो जाएगा और आप जो भी खाना खाएंगे वो एनर्जी में कन्वर्ट होगा। आशा करती हूँ कि Obesity के बारे में कुछ जानकारी आपको मिली होगी और मेरे इस वीडियो से आप लोगों को कुछ हेल्प मिली होगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। आगे मैं Obesity पे और भी बहुत सारी वीडियोस बनाऊंगी, तो स्टे ट्यून। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.